दोस्तो वन्डर्टिस चैनल आज लाए है एक शांदार वीडियो मोटिवेशन के उपपर मैं एक नर्सरी में घूम रहा हूँ ऐसा लगा कि क्यों ना इस हर्याली की फोटो कैद की जाए और आपको बताया जाए कि पर्यावरन की वेल्यू कितनी जबरतस्त है आज की तारिक में COVID-19 में जिस तरह से लोग बिमार हो रहे हैं वेंटिलेटर की जुरुत पड़ती है तो वेंटिलेटर का खर्चा देखे बिमारी का खर्चा देखे और अगर आप इस तरह के पर्यावरन में कुछ अपना सहयोग देते हैं तो उसको मुकाबल ही नहीं सीजन भी अभी बरसात का आ रहा है आप पोदे लगाएं कम से कम पाँच पोदे घर का अगर एक आदमी लगाए तो मज़ा आ जाए कितनी टनो अक्सीजन हम लेते हैं इससे तरह तरह के पेड़ें इस नरसरी में फलों वाले हैं फुलों वाले हैं चाय वाले हैं और देखिए क्या शानदा नजारा हमारी जिन्दगी में परेवरन कितना जरूरी है ये थोड़ा सा गाओं की तरह आ कर देखिए इस नरसरी में देखिए इस तरह की नरस्री आपको जगे-जगे मिल जाएगी लोग मिहनत करते हैं देखे चोटी से जाड़ी पे कितने शानदार फूर बड़े-बड़े पेड़ देखिए शानदार और क्या चाहिए अगर परेवरन साफ है तो हमारी जिंदगी और स्मूफ चलने वाली है बड़े-बड़े शहरों में देखिए लोग प्रेशान हो जाते हैं और जब परेवरन मिलता है कुछ एरिया भी होता है कि इतने परसंट अपने को रखना है गौर्मेंट ने काफी नौम से बनाए है फिर भी अपने को देखना होता है कि क्या बैस्ट कर सकते हैं देखिए बा परसा बरसात का आने वाला है पूरी गर्मी यहां पर रही है करीब 45 डिग्री सेंटिक्रेट भी तेंपरेचर गया है उस तेंपरेचर के बाद यह र्याली वापस लोट रही है तो मैंने तो आपसे सिर्फ यही कुजारिश करनी है कि पर्यावरन में पेड़ जरूर लगाएं घर का एक एक मेंबर लगाएं और सब की जिंद्गी को खुशाल करें अगर आपने आज पेड़ लगाया तो दो साल बाद तीन साल बाद वो फल देने शुरू कर देगा हमारी संताने हमारे दोस परिवार देशवासी सभीस को इंजियाए करके तो आप पूरा जोर लगाएं और इस बार प्रण करिए कि हम प्रांक्ष पेड़ हर जेग लगाएंगे और लगाने के साथ साथ हम यह मानके चलेंगे कि हम अपने देश में देश के लिए अपने भी समाज के लिए पिछ करने जा रहे हैंगे अल दबेस्त पिलमेंगे थैंक यू वेरी मच्छ शीओ